नमस्कार बहुत स्वागत है आपका कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की 13 तिथी को धन तेरस मनाते हैं और अमवस्या तिथी को दीपावली और लक्षमी का पूजा का दिन तो आज हम बात कर रहे हैं धन तेरस की वो कौन सा फल है जो जरूर लाना चाहिए क्योंकि इस फल को से सीधे तोर से मालक्षमी से जुड़ा हुआ है तो चुकि यहां पर खरिदारी का सुब दिन धन तेरस होता है इस दिन बहुत सारे लोग सोना चांदी धातू यहां तक की दीपावली के पूजा के हर सामान की खरिदारी करना भी पसंद करते हैं और इस दिन खरिदा गया सामान लंबे समय तक और हमारा सास्तर कहता है कि तेरह गुना जादा फल देता है इसलिए इस दिन अच्छी चीज़ें खरिदनी चाहिए सकात्मक उरजाएं वाली निगेटिव उरजा देने वाली चीज़ों को खरिदने से बचिए अब खरिदारी के लिए जब आप जाते हैं तो कई बार क्या होता है बहुत सारी चीज़ें आपको ओफर मिलते हैं तो वो चीज़ें आपके उपर डिपेंट करता है लेकिन आज हम आपको कुछ खास बताएंगे कि धनतेरस के दिन क्या ले आना बहुत आवस्यक होता है पहला होता है मिट्टी का दिया मिट्टी के दिये के बिना दिवाली कैसी तो जो मिट्टी का दिया है इसको आप धनतेरस के दिन ही ले आए और इसी दिये से प्रियोग आप पांस दिनों तक करें दिपावली पर भी नया दिपक जलाएं इसके साथ ही आपको धनिया लाना चाहिए धनिया लाईए और इसको धन्तेरस के दिन पाणी में भीगो के रख दें और दिपावली के दिन बो दें या धन्तेरस की साम में भी आप बो सकते हैं इसको तीन-चार दिन लगातार बोते रहिए ऐसा करने से जितना ज़्यादा धन यह स्ल कैसा जाए कर दो ४ता चला जाए और इस दिन की खरीदारी हो तो प्ता if वर चीज़ा दोर्याज के जखेंगे चीज़के च ओयगे जल्डबर्ट पूजाएगा ये तांतरिक प्रियोग है धन की मुस्किलों से बचाने के लिए और धन बढ़ाने के लिए तो धन तेरस या दिपावली पर कुछ खास चीज़ें अगर लाई जाए तो सुख सम्रिद्धी बढ़ती है पर धन तेरस के दिन अगर आप जारू लेकर आते हैं ये जारू आपके जीवन में खुजियों को बढ़ाता है और इस जारू से ही आपको जारू घर में लगाना है पुराना जारू मत फेकिए गा धन तेरस का दिन ने तो फेक दिये इस पुराना जारू को दीपावली के अगले दिन फेका आया था अर्ली मॉर्निंग में तो उसके बारे में भी आपको बीदी बताएंगे लेकिन चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहला है मा लक्षमी का चरंचिन वैसे तो आप खुद से भी बना सकते हैं आप चाहें तो चावल को पीस कर विगो कर पीस कर उसके गोल से बना सकते हैं उनका चरंचिन ऐसा बनाईएगा कि घर में भी दिपावली के दिन भी ले आईए और इस शुर्यंत्र को जो अंग बना हुआ है इस शुर्यंत्र को आप अपने घर के पुझास्थान पर रखकर इसकी नियमित पूझा करें तो धन की बरकत होती है और तीसरी वस्तु क्या है वह जो लाने की आवा सकता नहीं है लेकिन कुवेर महराज जो है वो धन के देपता है और धन तेरस के दिन इनकी पूजा होती है तो कुवेर महराज और धन वंतरी दोनों की पूजा धन तेरस के दिन होती है तो इस दिन आपको लाना चाहिए और पूजा भी उनका देर सामें करना चाहिए चौथी बस्तू है संख अगर आपके घर में संख पहले से है तो लाने की आवा सकता नहीं है संख भगवान विश्णू और मा लक्षमी की पूजा में विश्यस महत रखता है और अगर आपको दक्षिनावर्ती संख मिल जाए तो यह सर्वोत्तम होगा तक्षिनावर्ती संख बजाये नहीं जाता वल्गों इसको अस्थापित केया जाता है और इसकी पूजा की जाती है इसमें चाबल भरकर रखे जाते हैं बिल्कुल साबुत चाबल और चाबल को एक अक करके मालक्षमी के मंत्र बोलते विए उसमें डाला जाता है वैसे आप जो संख बजाया जाता है पूजा में बामबर्ती संख उसको भी आप ला सकते हैं और निमीत रूप से इसी संख का परियोग आप सुबह साम पूजा पाट में कर सकते हैं वैसे तो मोती संख भी आप ला सकते हैं हलाकि ये बहुत दुरलब है लेकिन दिखने में खुपसूरत होता है अगर आप मोती संख लाकर अपने घर में पुझा स्थान पर रखते हैं अस्थापीत करके चावल डालकर सफेद कपड़े में बांध कर तो धन स्थिर हो जाता है तो मोती संख संभव हो तो लाकर आप भी धन को स्थिर कर सकते हैं तो इस दिन आप मा लक्षमी और गनेश जी की मूर्ति ले आईएगा जो आप दीपावली के दिन पूजा करेंगे अगर आपके घर में धातू की परतिमा है पारत की परतिमा है तो फिर लाने की आवसकता नहीं है लेकिन आप मिट्टी का हर साल चेंज करते हैं हर वर्स तो आप धन्तेरस के दिन ही गनेश जी मराज और लक्षमी जी की मूर्ति ले आईएगा तो अगले बस्तू है कोड़ी लक्षमी जी समुद पासा हल्दी से कलर कर के भी आप सकते हैं लेकिन पीला ही lifes कोड़ी आप को सिस कीजेगा इसके साथ ही आपको चाहिए कमल गट्टा मालन पुख्राप पसंद तो כमलUNG का पुख्रा भीज होता है कमल गट्टा जो कहते हैं इसकी माला भी बनती है संबब हो तो कमल गट्टे की माला से आप मालक्ष्मी का मंतर जब कर सकते हैं नहीं तो उनकी पूजा में कम सकम पांच कमल गट्टा ज़रूर अरपीत करें तो कमल गट्टा का प्रयोग से भी धन की मुश्किलें समाग्त होती है लाल गुंजा और गोमती चक्र ये सभी बस्तुएं भी मा लक्ष्मी को अतिप्री है तो उनकी पूजा में आवसकता होती है वैसे तो धनिया और धनिया के साथ आप हल्दी की पिली हल्दी की साबूत गांट भी ले आईएगा क्योंकि मा लक्ष्मी की पूजा में हल्दी की गांट की आवसकता होती है क्योंकि देवगुरु ब्रेस्पती से सीधा समन्ध है तो धन को स्थिżर करने के लिए इसके आवसकता होगी लगु नारियल ये चोटा नारियल है ये आम नारियल से चोटा होता है और इस नारियल को स्री फल कहते हैं यानि देवी लक्षमी का ही फल है तो इसको आप लाना मत भूलिएगा वैसे लगू नारियल अगर ना मिले तो कोई बात नहीं आप साबूत नारियल तो लेकर आएंगे ही पानी वाला नारियल लेकिन जो फल आपको जरूर लाना चाहिए इस धन तेरस पो उसको कहते हैं सिंगारा आपने देखा हो गा पानी वाला सिंगार यह पानी में होता है तो इसको आप जरूर लाइए और लक्ष्मि पूजा में पुजा लगा ये प्रसाद के उप में पुरी परिवार के साथ एक पर धन देरस पहते तेदी नहीं चैने इस फल को भी स्री फल कहते हैं और यह पाणी वाला सिंहारा जो होता है वो मालक्ष्मी का फल है तो आप इस फल को ले आए तो देवी लक्ष्मी कहां रहती हैं जहां सुकून हो सांती हो वह हो खुशिया हो इसलिए आप अन्य दिनों में आप कैसे रहते हैं ये आप जानेगे लेकिन जब आप धंतेरस से लेकर जो पंच महापर्व है भाईया दूस तक पूरे घर में सांती बनाए रखें जादा आप खुस रहें क्योंकि जितना ज़्यादा आप खुस रहेंगे उतना ही जादा आपके जीवन में जो इस्थिरता है वह बढ़ेगी जो सांती है शुकून है वह बढ़ेगा मालक्षमी प्रसन्न होगी और धंतेरस के दिन यमदिया निकाला जाता है जरूर हम आपसे भी दा लेते हैं फिर मिलेंगे हरहर महादेब धन्यवाद